दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें।
आज की सबसे पहले खबर, बिहार में फिर बदला आदेश, अब हल्की सर्दी खांसी पर भी होगी कोरोना की जांच। जी हां, पूरे राज्य में कोरोना जांच में फिर से तेजी लाई जाएगी। राज्य स्वास्थ्य मुख्यालय ने इसका निर्देश सभी जिले के सिविल सर्जन को दिया है। संक्रमण की रोकथाम और सभी संक्रमितों की पहचान के लिए जांच बढ़ाने का निर्देश दिया है। जिले में अभी कोरोना जाँच चार हजार तक सिमट गई है। जिलाधिकारी ने रोज आठ हजार सैंपल की जांच कराने का निर्देश दिया था। आपको बता दें कि अब जिनको हल्की सर्दी खांसी है उनकी भी जांच की जाएगी। इससे पहले स्वास्थ्य विभाग मुख्यालय ने निर्देश दिया था कि जिनमें कोरोना के लक्षण होंगे उनकी ही जांच होगी। इसके बाद जंक्शन पर एंटीजन जांच बंद कर दी गई थी। स्वास्थ्य विभाग मुख्यालय के निर्देश के बाद जिला स्वास्थ्य विभाग रोज सात हजार सैंपल की जांच का लक्ष्य बना रहा है। अगली बड़ी खबर, वाहनों को कबाड़ घोषित कर नया खरीदने पर टैक्स में छूट, स्कूलों में बेंच खरीदने के लिए निन्यानवे करोड़ की मंजूरी, नीतीश कैबिनेट का फैसला। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में शुक्रवार को राज्य कैबिनेट की बैठक हुई। इस बैठक में कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। कैबिनेट की बैठक में निर्णय लिया गया कि निजी अथवा कॉमर्शियल वाहनों को रद्द घोषित कर नए वाहन खरीदने पर राज्य सरकार टैक्स में छूट देगी। निजी वाहन मालिकों को 25 प्रतिशत और कॉमर्शियल वाहनों पर 15 प्रतिशत टैक्स में छूट मिलेगी। इसके अलावा बैठक में यह भी निर्णय लिया गया कि बैंकों में योजनाओं की भेजी जाने वाली राशि को लेकर राज्य भर के बच्चों का मास्टर डाटा बनेगा। बिहार संग्रहालय के शासी निकाय के अध्यक्ष अब मुख्यमंत्री होंगे। पहले विकास आयुक्त अध्यक्ष होते थे। साथ ही स्कूलों में बेंच डेस्क खरीदने के लिए निन्यानवे करोड़ की स्वीकृति दी गई है। स्कूलों की शिक्षा समिति के माध्यम से इनकी खरीद की जाएगी। वहीं पेशाकर के रूप में मिले तिहत्तर करोड़ का वितरण नगर निकायों के बीच किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, अनुसूचित जाति जनजाति के बच्चों की छात्रवृत्ति के लिए दो सौ अट्ठासी करोड़ जारी। जी हां, शिक्षा विभाग ने गुरुवार को राज्य के विभिन्न कोटि के प्रारंभिक स्कूलों में पढ़ने वाले अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति यानी कि मुसहर व भुइया समेत के छात्रों छात्राओं को मौजूदा वित्तीय वर्ष में छात्रवृत्ति के लिए पचहत्तर फीसदी हाजिरी की अनिवार्यता को शिथिल कर दिया है। इसके साथ ही इस योजना का लाभ इन बच्चों को पहुंचाने के लिए गुरुवार को दो करोड़ इक्कीस लाख तिहत्तर हजार रुपये विमुक्त कर दिए। साथ ही इसकी जानकारी बिहार के महालेखाकार को भी दे दी गई है। साथ ही विमुक्ति आदेश शिक्षा विभाग के प्राथमिक निदेशालय द्वारा जारी किया गया है। आदेश के मुताबिक अड़तीस जिलों के अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के छात्र छात्राओं को प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के तहत आठ अलग अलग स्वीकृत देशों के माध्यम से यह कुल राशि जारी की गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार सरकार ने योजनाओं के लाभार्थियों के हक में लिया बड़ा फैसला, खाते में पैसा जाने का बदला नियम। जी हाँ, राज्य सरकार ने साइकिल, पोशाक के साथ अनाज योजना व इस जैसी दर्जनों योजनाओं के लाभार्थियों के हक में बड़ा फैसला लिया है। लाभार्थियों को अब विभागों से पैसा डीबीटी नहीं होगा, राशि बैंक खाते में भेजने के लिए बाकायदा अलग प्लेटफॉर्म होगा। शुक्रवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुए राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में कॉमन सोशल रजिस्ट्री पोर्टल गठन का फैसला लिया गया है। सभी विभागों द्वारा संचालित योजनाओं के लाभार्थियों का कॉमन डाटाबेस तैयार करने के लिए आधार नंबर प्रामाणिक कॉमन सोशल रजिस्ट्री पोर्टल के विकास, क्रियान्वयन तथा आगे की कार्रवाई करने के लिए वित्त विभाग को प्राधिकृत किया गया है। इस कवायद से राज्य के करीब दो करोड़ लोग सीधे सीधे लाभान्वित होंगे। राज्य में सरकारी योजना के लाभार्थियों का एक कॉमन डाटाबेस भी तैयार हो जाएगा। कल की बैठक में 18 प्रस्ताव स्वीकृत किए गए हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार में 23 दिन बाद सोलह नए संक्रमित मिले, संक्रमण दर एक दशमलव जीरो नौ फीसदी हुई, छह की मौत। जी हाँ, बिहार में 23 दिन बाद सोलह नए कोरोना संक्रमित मरीजों की पहचान हुई है। राज्य में इसके पूर्व 5 जनवरी को सोलह नए संक्रमित मिले थे। राज्य में संक्रमण दर घटकर एक दशमलव छब्बीस फीसदी से एक दशमलव जीरो नौ फीसदी हो गई है। राज्य में पिछले 24 घंटे में एक लाख बावन हजार चौरासी सैंपल की कोरोना जांच हुई है। वहीं इस दौरान राज्य में उनतीस सौ चौवन संक्रमित मरीज इलाज के बाद स्वस्थ हो गए हैं। राज्य में संक्रमितों के स्वस्थ होने की दर संतानवे दशमलव पच्चीस फीसदी से बढ़कर संतानवे दशमलव बयालीस फीसदी हो गई है। इस दौरान राज्य में छह कोरोना संक्रमित मरीजों के इलाज के दौरान मौत भी हो गई है। राज्य में वर्तमान में कोरोना के आठ हजार आठ सौ तिरानवे सक्रिय मरीज है। अगली बड़ी खबर, बिहार में अब शिक्षक करेंगे पियक्कड़ों की पहचान, मद्य निषेध विभाग को देंगे शराब तस्करों की खबर, नीतीश सरकार ने सौंपा है टास्क। जी हाँ, बिहार के सरकारी स्कूलों के गुरुजी अब शराब पीने व बेचने वाले पर नजर रखेंगे, उनकी पहचान करेंगे। पहचान होते ही इसकी सूचना मद्य निषेध विभाग को देंगे। साथ ही नशापान नहीं करने को लोगों को लेकर जागरूक भी करेंगे। शिक्षा विभाग ने शुक्रवार को पहले से लेकर बारहवीं तक के स्कूल के सभी गुरुजी तथा स्कूल प्रधानों को यह नया टास्क सौंपा है। अब एक बार फिर शराबबंदी को सफल बनाने को लेकर शिक्षा विभाग सजग हुआ है।
बड़ी खबर, रेलवे भर्ती बोर्ड ने एनटीपीसी व ग्रुप डी परीक्षा को लेकर फिर दी सफाई, बताया 20 गुना चयन का नियम। जी हाँ, रेलवे भर्ती बोर्ड ने एनटीपीसी व ग्रुप डी परीक्षाओं को लेकर अभ्यर्थियों द्वारा उठाए सवालों को देखते हुए एक बार फिर सफाई दी है। रेलवे ने शुक्रवार को नोटिस जारी कर एक बार फिर स्पष्ट किया है कि अभ्यर्थियों की आशंकाओं को दूर करने के लिए एक हाई लेवल कमेटी गठित कर दी गई है। साथ ही अभ्यर्थियों से सुझाव व आपत्तियां भी मांगी गई है। रेलवे ने कहा है कि आरआरबी एनटीपीसी सीबीटी वन में चयनित अभ्यर्थियों को प्रभावित किए बिना बाकी अभ्यर्थियों की परेशानियों को दूर करने की हर संभव कोशिश करेगा। वहीं अगली बड़ी खबर, रेलवे भर्ती में बवाल पर पीएमओ ने बुलाई अहम बैठक, रेल अधिकारियों को किया तलब। जी हां, आरआरबी एनटीपीसी रिजल्ट में गड़बड़ी के विरोध में छात्र पिछले कई दिनों से प्रदर्शन कर रहे थे। छात्रों पर हुई कार्रवाई के खिलाफ शुक्रवार को विभिन्न छात्र संगठनों ने बंद का आह्वान किया था, जिसका कई राजनीतिक दलों ने भी समर्थन किया। इस विवाद को बढ़ता देख पीएमओ ने रेल अधिकारियों को तलब किया है। आपको बता दें कि आरआरबी एनटीपीसी परीक्षा को लेकर जारी विवाद को लेकर पीएमओ ने कल शाम रेलवे अधिकारियों की अहम बैठक बुलाई। इस बैठक में रेलवे के सभी बड़े अधिकारी मौजूद रहे। बैठक में इस बात को लेकर मंथन किया गया कि आखिर आरआरबी से कहां चूक हो गई। बड़ी खबर, पटना सहित बिहार के 18 जिलों में कोल्ड डे की स्थिति, मौसम विभाग को जारी करना पड़ा येलो अलर्ट। जी हां, प्रदेश में पछुआ एवं उत्तर पछुआ हवा के कारण पटना समेत 18 जिलों में कोल्ड डे की स्थिति बने रहने के आसार है। मौसम विभाग ने इन जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। बता दें कि प्रदेश के पटना समेत गया, नालंदा, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय, बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, शिवहर, समस्तीपुर में कोल्ड डे की स्थिति बने रहने के आसार है। वहीं प्रदेश के उत्तर पश्चिम, उत्तर मध्य, दक्षिण मध्य एवं दक्षिण मध्य भाग में अगले तीन दिनों तक शीतलहर की स्थिति बने रहने के पूर्वानुमान है। बड़ी खबर, घर तक नल का जल पहुंचाने में बिहार के तेरह जिले देश में अव्वल, प्रधानमंत्री मोदी ने भी काम की तारीफ। जी हाँ, नीति आयोग द्वारा घोषित देश के ग्यारह बारह आकांक्षी जिलों में राज्य के तेरह जिले पीने के पानी पहुंचाने में अव्वल घोषित हुए हैं। इनमें अररिया, औरंगाबाद, बांका, बेगूसराय, गया, जमुई, कटिहार, खगड़िया, मुजफ्फरपुर, नवादा, पूर्णिया, शेखपुरा और सीतामढ़ी के नाम है। हर घर नल का जल के काम की सफलता की चर्चा अब सभी मंचों पर हो रही है। अगली बड़ी खबर, जेडीयू ने जारी की स्टार प्रचारकों की सूची, नीतीश कुमार व आरसीपी का नाम नहीं। जी हां, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर जदयू ने स्टार प्रचारकों की सूची जारी की है। इसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और केंद्रीय इस्पात मंत्री आरसीपी सिंह का नाम नहीं है। इस सूची में पंद्रह नेताओं के नाम हैं। इनमें राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह समेत पार्टी के अन्य पदाधिकारियों के नाम शामिल है। इस सूची को पार्टी ने भारत निर्वाचन आयोग को दिया है।
अगली बड़ी खबर, ट्राई का टेलीकॉम कंपनियों को निर्देश, प्रीपेड मोबाइल ग्राहकों को 28 की जगह अब 30 दिनों की रिचार्ज वैलिडिटी देनी होगी। जी हाँ, टेलीकॉम अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने प्रीपेड मोबाइल ग्राहकों के हक में बड़ा फैसला किया है। ट्राई ने शुक्रवार को सभी टेलीकॉम कंपनियों को मोबाइल रिचार्ज की वैलिडिटी 28 दिन के बजाय 23 दिन देने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही टेलीकॉम कंपनी अपने प्लान में अब एक स्पेशल वाउचर, एक कॉम्बो वाउचर पूरे महीने की वैलिडिटी के साथ रखना होगा। बता दें कि टेलीकॉम कंपनियों के मौजूदा प्लान में 28 दिन की वैलिडिटी होती है, जिसकी वजह से कस्टमर को एक साल में तेरह बार मंथली रिचार्ज कराना होता है। ट्राई ने टेलीकॉम कंपनियों के लिए एक नोटिफिकेशन जारी की है। इस नोटिफिकेशन के अनुसार 60 दिनों के अंदर नियमों के आदेश का पालन करने को कहा गया है। बड़ी खबर, बिहार में इस साल सबसे लंबी अवधि पर रहेगी ठंड, क्लाइमेट चेंज का मौसम पर दिख रहा है असर। जी हाँ, बिहार से जुड़े सर्वकालीन मौसमी आंकड़ों के मुताबिक जनवरी सर्वाधिक ठंडी जा रही है। मौसम विज्ञानी जनवरी 2022 की अब तक पड़ी ठंड को सबसे लंबी अवधि की प्रभावशाली शीत बता रहे हैं। इस साल प्रदेश के विभिन्न इलाकों में 18 से 20 दिन कोल्ड डे दर्ज किए गए हैं। यह सामान्य से करीब चार गुना अधिक है। इसी तरह इस मकर संक्रांति के बाद तक लगातार शीतलहर बने रहना दुर्लभ मौसमी घटनाक्रम माना जा रहा है। और अंत की बड़ी खबर, बिहार में खेत में गिरा सेना के विमान, लोगों ने उठाकर ला दिया सड़क पर। जी हाँ, बिहार के बोधगया में शुक्रवार को तकनीकी खराबी के कारण भारतीय सेना का लाइट एयरक्राफ्ट अनियंत्रित होकर खेत में जा गिरा। लाइट एयरक्राफ्ट संख्या डब्ल्यू एम एक सौ दो पर प्रशिक्षण के लिए दो पायलट सवार थे। हादसे के बाद दोनों पायलट बाल बाल बच गए। खेत में विमान गिरने की सूचना जब ग्रामीणों को हुई तो दर्जनों की संख्या में घटनास्थल पर इकट्ठा हो गए। दोनों पायलट इस बात से परेशान थे कि आखिर कैसे विमान को खेत से हटाया जाए। इस बीच दर्जनों की संख्या में मौजूद ग्रामीणों ने खेत में गिरे विमान को गंधे पर लाद कर मुख्य मार्ग पर रख दिया। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि मोबाइल रिचार्ज की वैलिडिटी 28 दिन की जगह 30 दिन करने का फैसला सही है या नहीं। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।